रामनगरी AYODHYA को स्वच्छ बनाने के लिए नगर निगम ने स्वच्छता पखवाड़ा की शुरुआत की है। नगर निगम क्षेत्र में इंडियन स्वच्छता लीग 2.0 के तहत शहर के 7 स्कूलों के 5000 बच्चों ने प्लॉग रन किया और जॉगिंग करते हुए कूड़ा उठाने की प्रक्रिया गुलाबबाड़ी से चौक तक चली। और इस दौरान नगर आयुक्त VISHAL SINGH ने बताया कि रामनगरी को देश की सबसे स्वच्छ नगरी बनाने के लिए स्वच्छता पखवाड़ा की शुरुआत की गई है और साथ ही उन्होंने लोगों से शहर को स्वच्छ रखने की अपील की है।
आज स्वच्छता पखवाड़ा जो उत्तर प्रदेश शासन द्वारा निर्धारित किया गया है वो मनाया जा रहा है और स्वच्छता पखवाड़ा के प्रथम दिवस पर आज हम लोगों ने मास प्लॉगिंग रन का एक आयोजन किया था, जो गुलाबबाड़ी से लेकर चौक के दरा तक गया और फिर वहां से दूसरी तरफ से प्लॉगिंग करते हुए वापस आया। सबसे बड़ी खुशी की बात यह है कि आज जो पार्टिसिपेशन है हमारे पूरे इस फैज़ाबाद या AYODHYA कैंट जोन के कम से कम 5000 बच्चों ने इसमें भाग लिया। बहुत अधिक संख्या में नागरिकों ने भाग लिया और आप चारों तरफ भीड़ देख सकते हैं और सबको इस बारे में एक संवेदनशीलता जगाई गई, बताया गया किस प्रकार से हमको अपने छोटे छोटे टुकड़े कूड़े के जो हम फेंकते हैं, इसकी वजह से पूरी स्ट्रीट का स्केप गंदा होता है, नालियाँ चोक होती हैं और पॉल्यूशन होता है, उसको हमें नियंत्रित करना चाहिए। और प्लॉगिंग जैसी एक एक्टिविटी है, अगर हम ये आदत डाल लें कि सुबह निकलते समय घर से हम एक मास्क पहन लें और एक ग्लव्स पहन लें सैनिटेशन का, और रास्ते में जॉगिंग करते हुए, वॉक करते हुए रास्ते में मिलने वाला जो कूड़ा है उसको उठाकर इकट्ठा करते चले, तो एज एन इंडिविजुअल भी हम बहुत बड़े परिवर्तन की शुरुआत कर सकते हैं। और धीरे धीरे मुझे पूरा विश्वास है कि जिस तरह से AYODHYA के भावी नागरिक आज 5-6 हज़ार बच्चे, इतने स्कूलों के बच्चे, GIC के, फोर्ब्स इंटर कॉलेज के, फैज़ाबाद इंटर कॉलेज के, इस तरह से जो बच्चों की संख्या है, इसको देखकर मुझे पूरा विश्वास हो रहा है कि आने वाले समय में ये AYODHYA के जो भविष्य के नागरिक हैं, यहाँ के एडल्ट्स होंगे, इनकी संवेदनशीलता बहुत ज़्यादा होगी और ये AYODHYA को विश्व की आध्यात्मिक राजधानी बनाने की तरफ जो प्रयास किए जा रहे हैं शासन प्रशासन द्वारा, उसको अपनाएंगे और AYODHYA को ये पूरे भारतवर्ष का सबसे स्वच्छ शहर।